ये है राम स्वरूप चौरसिया स्मृति द्वार, महर्षि चौरसी जी महाराज। देखिए प्रतिमा लगी होगी उनके ऊपर। चौरसी जी महाराज से ही चौरसिया हुए हैं, कमलेश चौरसिया स्मृति द्वार। और अब हम यहाँ से चलते हैं पंचतत्व विलीन स्थल से अंदर। ये देखिए पंचतत्व याजन यज्ञ मंदिर और पंचतत्व विलीन स्थल। और यहाँ जैसे ही एंटर करेंगे तो एंटर करते ही पीछे से मैं इस दरवाजे का आपको दिखा दूं, गेट का। ये देखिए पीछे से निर्माणाधीन है। यहाँ पर
बाहर का व्यक्ति आता है,
जैसे किसी के बच्चे बाहर विदेश में रह रहे हैं और उनको आने में समय लग रहा है, तो वो अगर फ़ोन करेगा तो यहाँ से यहाँ के कर्मचारी जाएंगे, यहाँ की गाड़ी जाएगी, उस पार्थिव शरीर को लाएंगे। और यहाँ पर एक फ्रीजर कोल्ड स्टोर टाइप बन रहा है अंदर।
रूम बना है,
हाँ, अंदर ये देखिए रूम बना है।
इसमें बॉक्स रखे जाएंगे।
हाँ, वो फ्रीजर बनाया जा रहा। तो जो मिट्टी यहाँ पर सुरक्षित रह सके 2 दिन, 4 दिन, 10 दिन, जो भी उन्हें टाइम लगता है उस समय तक। और उसके बाद वो आते हैं, आके अपना अंतिम संस्कार करते हैं। और अगर नहीं भी आ पाते हैं तो वो वैसी सूचना देंगे, तो यहाँ उसकी भी व्यवस्था है कि उनका विधि विधान से दाह संस्कार किया जा सके। देखिए कर्मचारी लगे रहते हैं, साफ सफाई। शमशान घाट है तो क्या हुआ, लेकिन उसी तरीके से। ओम श्री पागल बाबा गंगा सागर धाम, ये पंचतत्व विलीन स्थल है, विश्व का प्रथम बताते हैं और etawah का गौरव, भारत का गौरव और bharthana की शान।
27 नक्षत्र याजन यज्ञ मंदिर।
इन साल देखो हर महीने पानी गिर रहा है।
सही बात है।
लक्कड़ वगैरह पड़ा हुआ है, लकड़ी इधर भी काफ़ी लकड़ी पड़ी है। ये केवल पार्थिव शरीर को के दाह संस्कार हेतु। और देखिए ये,
जो है,
देखो देखो शमशान गाँव कोई भी हाँ, देखो सही पूरे तो वास्तव में पवित्र स्थान है।
अरे रात के 1-1 बजे जो है, और जो है अगर कोई बड़ी दूर की मिट्टी है तो वो यहाँ लाना चाहता है, फोन करे गाड़ी पहुँच जाएगी।
हाँ हाँ, अरे वाह, बहुत बढ़िया है।
ये खड़ी हुई है,
अच्छा ये बीच में क्या बना है?
ये गाड़ी खड़ी है।
नहीं, ये स्थान किसका बना जी?
ये यहाँ बोर्ड यहाँ लगा था
तो ये
अच्छा, ये समाधि स्थल बनी हुई है, ये चौरसिया जी के।
आंधी में। ये है नत बहू, ये, और ये नाती है।
अच्छा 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 अच्छा, तो ये 3 लोगों की यहीं पर समाधि है।
हाँ हाँ, यही मतलब जो है।
अच्छा
हाँ,
ये,
जाने का।
4 साल
अच्छा, और ये देखिए चौरसिया जी की माताजी की समाधि स्थल अभी बननी है, पिछली वर्ष ही हुआ था इनका देहावसान, तो अभी इस पर भी काम होना है।
इसमें सब पे पत्थर लगेगा।
और जैसा कि अभी पंडित जी ने बताया था कि विश्व का प्रथम मोक्ष धाम, मतलब ऐसा मोक्ष धाम आपने विश्व में नहीं देखा होगा, सुना नहीं होगा, देखने की तो बात छोड़िए, सुना नहीं होगा ऐसा मोक्ष धाम। अभी काम चल रहा है इसमें, अभी ये कंप्लीट नहीं है। एक साल, डेढ़ साल, लगभग 1.5 साल पहले मैं आया था यहाँ पर, उस समय भी काम चल रहा था, तो उस समय ये रास्ते नहीं बने थे, अब तो रास्ते वगैरह बन के तैयार हो गए हैं। और यज्ञशाला उस समय बन रही थी, काम चल रहा था, उसमें मिट्टी का ढेर था ऊपर। अगर आप चाहें तो हमारा वीडियो देख सकते हैं, लगभग 1 साल पहले का, पागल बाबा के नाम से वीडियो है। तो 1 साल बाद भी मैं आ रहा हूँ तो काफ़ी कुछ बन चुका है, लेकिन अभी भी काम चल रहा है। और जैसा कि पंडित जी ने बताया था कि चौरसिया जी का ये प्रण है कि जब तक वो जीवित हैं इसमें काम होता रहेगा, यानी चलता रहेगा।
मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी इस प्रतिज्ञा को पूर्ण करें और हमेशा इस तरीके से काम चलता रहे। और ये हमारे जनपद etawah के लिए एक गौरव की बात है। द्वादश राशि याजन यज्ञ मंदिर, ये देखिए, ये जो मैं अभी बात कर रहा था इसकी। और ये नागवंशी पंचतत्व विलीन स्थल मोक्षधाम, अभी मैं इसके पास चलूँगा, गेट के पास, तो वहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ। और पहले मैं दिखाता हूँ इस मोक्ष धाम में जो यज्ञशाला है, यानी याजन यज्ञ मंदिर। ये देखिए,
तो नको और नाती बहुत कम एज में
ये देखिए, यहाँ पर पहले पार्थिव शरीर को लाया जाएगा और पार्थिव शरीर को ला करके, अच्छा ये देखिए, ये यज्ञशाला जो बनी हुई है, बताते हैं कि यहाँ जो पार्थिव शरीर आएगा उस पार्थिव शरीर को जो अग्नि दी जाएगी वो इसी यज्ञशाला से हो जाएगी।
उधर से लौट रहे थे वो परमात्मा के
मतलब उसका विधि विधान से जो भी अंतिम संस्कार में क्रियाक्रम होता है वो करने के बाद, और यहाँ से दी जाएगी उसको अग्नि उसकी चिता के लिए।
सब राशि भी देखो ना।
ये देखिए सभी राशियों के ये बने हुए, जैसे देखिए ये मिथुन और वृष, सभी राशियां बनी हुई हैं। इसको जरा मैं बैक कैमरे से दिखाता हूँ अभी आपको। ये देखिए,
लोग चाय कभी पीते हैं जब पहले पूजा करें।
है।
घर में भी सब लड्डू गोपाल सब नहला के सब निकले।
सिद्धांत तो यही कहता है कि पहले जो देता है उसको पहले खिलाओ।
इसके लिए चाहे 4 बजे जगना पड़ेगा, कहीं 5 बजे जाना तो 4 बजे जगना।
हाँ, और ये उनके माता जी की फोटो है।
सबके लोटे भी अलग अलग रखे हैं, लोटे भी अलग अलग रखे हैं।
है? हाँ,
ये 12 राशियां और 9 ग्रह और बीच में सूर्य भगवान।
और 12 राशियों में देखिए जैसे मिथुन का ये है दिया है, और नक्षत्र भी बीच बीच में है इसमें। नक्षत्र जैसे देखिए रोहिणी नक्षत्र है, मृगशिरा नक्षत्र, यानी पूरा हम कहें तो हमारा ब्रह्मांड इसमें समाहित है। देखिए अश्विनी नक्षत्र, नक्षत्र अलग हैं, राशियां देखिए मेष राशि,
मघा।
मघा, ये सारे नक्षत्र, ग्रह और राशियां और बीच में भगवान सूर्य। तो ये उसी को ध्यान में रख करके बनाया गया है। देखिए यहाँ लिखा भी है, विश्व का प्रथम, भारत का गौरव और bharthana की शान, पंचतत्व विलीन स्थल। हेलो दोस्तों, अभी हमने दर्शन किए अद्भुत मोक्ष धाम के, जो कहा जा सकता है कि हमारे जनपद etawah की शान, गौरव। बहुत अच्छा मंदिर, और जैसा हम आपको गाइड कर सके अपने दिमाग से, दिमाग है ही कितना छोटा सा है, उस तरीके से मैंने आपको दिखाया। शायद आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, और जो लोग पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं या चैनल को देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन वाला बटन अवश्य दबाएं, जिससे हमारे नए जो वीडियो आते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम मिले और आप उसको देख सकें। हम अपना ब्लॉग यहीं समाप्त करते हैं। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए यूट्यूब चैनल ehasas prakrati ka। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।
जय माता दी।